Hello and welcome back students. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे occurrence of metals. ये cg board class 10 science का chapter 9 metals and metallurgy का सेकेंड वीडियो है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग सामने का पोर्शन जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे occurrence of metals. Metals जो हैं वो जनरली अर्थ क्रस्ट में मिलते हैं। जो भी metals हम लोग अपने आसपास देखते हैं वो ज़्यादातर अर्थ के क्रस्ट में ही मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग देखेंगे तो जो ओशियंस हैं वहाँ पे कुछ कुछ metals मिलते हैं। अब ये जो metals हैं वो कुछ हैं वो फ्री स्टेट में मिलेंगे और वहीं कुछ हैं वो कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं। जनरली जो metals हम लोग जब इससे पहले वाले वीडियो में रिएक्टिविटी सीरीज़ पढ़े थे ना, तो जो metals रिएक्टिविटी सीरीज़ में नीचे की तरफ हैं, यानी कि जो लेस रिएक्टिव हैं जैसे कि गोल्ड और प्लैटिनम, ये सारे हम लोग को फ्री स्टेट में मिल जाते हैं। लेस रिएक्टिव है ना तो किसी के साथ रिएक्ट ही नहीं करेंगे तो फ्री स्टेट में अवेलेबल रहते हैं। वहीं पे जो मोर रिएक्टिव metals हैं जैसे कि जो ऊपर साइड में प्रेजेंट थे, सोडियम था, लिथियम था, पोटेशियम था, ये सारा, तो ये सारे metals जो हैं वो कंपाउंड फॉर्म कर लेते हैं एंड इसीलिए ये हम लोग को कंबाइंड फॉर्म में देखने के लिए मिलते हैं। तो जो सॉलिड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं वो भी नेचर में ऐसे ही नेचुरली अकर होते हैं अर्थ क्रस्ट में ही, और जिनका केमिकल कंपोजिशन जो है वो फिक्स्ड है और उसी के हिसाब से उन लोग का Physical प्रॉपर्टी भी अपना कुछ एक फिक्स रहता है, मतलब जिसका एस्टिमेट कर सकते हैं एटलीस्ट, उनको हम लोग बोलते हैं मिनरल्स। ठीक है, वो सारे इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो अर्थ क्रस्ट में नेचुरली मिल रहे हैं उनका एक फिक्स्ड केमिकल कंपोजिशन है एंड एस्टिमेटेड, अ, Physical प्रॉपर्टीज़ हैं, उनको हम लोग मिनरल्स बोलते हैं। अब metals को इन्हीं मिनरल्स में से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये जो मिनरल्स हैं उनमें कुछ ऐसे मिनरल्स होंगे जहाँ पे किसी पर्टिकुलर मेटल का कंसंट्रेशन जो है वो बहुत हाई रहता है। ऐसे मिनरल्स को हम लोग ओर बोलते हैं, क्योंकि इन ओर में मतलब क्या बोल रहा है, ऐसा मिनरल जिसमें किसी एक पर्टिकुलर मेटल का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है तो उसको ओर बोल रहे हैं। इस ओर को हम लोग उसमें से कोई भी मेटल जो है, जिस भी मेटल का वो ओर है, उसको हम लोग प्रॉफिटेबली एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं एंड ईजिली एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। यूजुअली जो मिनरल्स होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक्स जो हैं उन सब में मिलते हैं, और जो सारे के सारे ओर्स हैं वो सब मिनरल्स हैं। अब कैसे वो सारे मिनरल्स हैं, तो ये जो मिनरल है उसमें जिसमें ज़्यादा परसेंटेज में कोई पर्टिकुलर मेटल है उसी को तो ओर बोल रहे हैं, यानी कि ये जो ओर है वो सब क्या है, मिनरल्स होते हैं। लेकिन सारे ही मिनरल्स ओर नहीं होते हैं। ठीक है, सारे ओर्स जो हैं वो मिनरल्स होते हैं, लेकिन जो सारे मिनरल्स हैं वो ओर्स नहीं होते हैं, क्योंकि किसी किसी मिनरल में ज़रूरी नहीं है कि पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ मेटल ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है, हम लोग उसको ओर बोल ही नहीं सकते, इसलिए यहाँ पे ये टर्म दिया है। नेक्स्ट है यहाँ पे एक टेबल दिया है जहाँ पे हम लोग पढ़ सकते हैं कि कौन-कौन से ओर्स जो होते हैं, कितने टाइप्स के ओर्स होते हैं metals के। 4 टाइप है बेसिकली, एक होता है ऑक्साइड ओर, एक कार्बोनेट, एक सल्फाइड और एक सल्फेट। ये जो सल्फेट है उसका एक सिंगल ओर हम लोग को पढ़ना है जिप्सम, जिप्सम जिसको कि कैल्शियम सल्फेट बोलते हैं। ठीक है, हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट।
यानी कि ये कैल्शियम का ओर है, यहाँ से हम लोग कैल्शियम निकाल सकते हैं। वहीं पे जो सल्फाइड है उसके दो एग्जाम्पल्स दिए हैं, आयरन पायराइट और कॉपर पायराइट। आयरन पायराइट में से आयरन और कॉपर पायराइट में से कॉपर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है कार्बोनेट। कार्बोनेट में आ जाता है डोलोमाइट, लाइमस्टोन और कैलामाइन। इसमें से जो डोलोमाइट है उसमें से हम लोग मैग्नीशियम और कैल्शियम ये चीज़ें निकाल सकते हैं। जो लाइमस्टोन है उसमें से हम लोग कैल्शियम निकाल सकते हैं और जो कैलामाइन है उसमें से जिंक निकाल सकते हैं। एंड लास्ट है ऑक्साइड्स। तो ऑक्साइड जो है वो फोर टाइप के दिए हैं, hematite, magnetite, bauxite and cassiterite. जो हेमेटाइट है उसमें से आयरन निकाल सकते हैं, मैग्नेटाइट है उसमें से भी आयरन निकाल सकते हैं। तो ये दोनों जो हैं वो आयरन के बहुत ही इंपॉर्टेंट ओर्स हैं। नेक्स्ट आ जाता है बक्साइट, इसमें से एल्यूमिनियम निकाला जाता है। ये छत्तीसगढ़ में बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में आपको देखने के लिए मिलेगा। एंड कहाँ पे मिलेगा तो ये जो छत्तीसगढ़ का जब आप मैप देखेंगे तो उसमें ऊपर साइड वाला जो एरिया है वहाँ पे मिल जाएगा। वहीं अगर हम लोग हेमेटाइट और मैग्नेटाइट की बात करते हैं तो ये छत्तीसगढ़ के मैप में आपको नीचे साइड वाला जो हिस्सा है उसमें मिलेगा। और उसके बाद आते हैं कैसेराइट, इसमें से हम लोग टिन निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे एक जानने वाला बात यह है कि छत्तीसगढ़ जो है वो पूरे इंडिया में मैक्सिमम प्रोड्यूसर है टिन का, यहीं से ही सारा टिन जो है वो बन करके जाता है। अब ये जो फोर टाइप ऑफ ओर हैं यही हम लोग को यहाँ पे पढ़ना है आगे इनके बारे में। तो important minerals and their distribution in Chhattisgarh. Chhattisgarh में कहाँ पे कौन सा मिल रहा है, तो जो छत्तीसगढ़ है वो एक मिनरल रिच स्टेट है, ठीक है। बहुत सारे मिनरल्स यहाँ पे मिलते हैं, मतलब around twenty eight different types of minerals जो है वो छत्तीसगढ़ में मिलते हैं। इसमें से यहाँ पे भी वही चीज़ दिया है कि जो टिन है ना उसका द ओनली प्रोड्यूसिंग स्टेट, ठीक है, सिर्फ छत्तीसगढ़ में ही बनता है टिन। और ये जो टिन है वो तो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट मिनरल है ही। और जो दूसरे इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं वो छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ पे मिलते हैं वो टेबल नंबर फोर में यानी कि यहाँ पे दिया हुआ है। अब इस टेबल में देखो आपको दिख रहा है सबसे ऊपर में हेमेटाइट कर दिया है। हेमेटाइट जो कि आयरन का ओर था वो दंतेवाड़ा, बस्तर, कांकेर, नारायणपुर, रायपुर, कबीरधाम इन एरियाज में मिल रहा है। अब आपको ये सारे ही डिस्ट्रिक्ट्स के नेम एकदम अच्छे से याद नहीं करने पड़ेंगे। एक बेसिक चीज़ देख लो कि ये सारे डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो छत्तीसगढ़ के मैप में साउदर्न साइड में प्रेजेंट है, नीचे के साइड में। तो आप बस इतना याद कर लो कि जो बस्तर वाला एरिया है उसके पास में आपको हेमेटाइट मिनरल जो है वो मिल जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है बक्साइट। बक्साइट का लोकेशन देखो तो सरगुजा, कोरबा, जशपुर, कांकेर, बस्तर, कबीरधाम। अब देखो सरगुजा, कोरबा, जशपुर ये ऊपर वाला एरिया है, कांकेर और कबीरधाम मिडिल वाला एरिया है और बस्तर जो है वो नीचे वाला एरिया है, यानी कि बक्साइट आपको ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूशन मिल जा रहा है पूरे छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट आ जाता है लाइमस्टोन। ये रायपुर, रायगढ़, जांजगीर चांपा, कबीरधाम इतना एरिया मिडिल वाला पोर्शन है, ठीक है। देन बस्तर ये नीचे आ जाएगा, बिलासपुर, दुर्ग और राजनांदगांव ये भी मिडिल वाला पोर्शन है, यानी कि आप लाइमस्टोन याद कर लो कि वो बीच में मिल जाता है आपको, ठीक है। मतलब ये दुर्ग, बिलासपुर ये सब भी बीच वाला पोर्शन है, राजनांदगांव भी, तो लाइमस्टोन बीच में मिल जाएगा।
वैसे ही करके आप बाकी चीज़ों को भी यहाँ से रीड करके और बस एक एस्टिमेशन के साथ में उसको याद करना कि कहाँ पे क्या चीज़ प्रेजेंट है। अब देखते हैं Metallurgy, क्योंकि इस लेसन का नाम है Metals and Metallurgy, तो metals के बारे में तो हम लोग पढ़ लिए, उनके फिजिकल एंड Chemical प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ लिए। अब देखते हैं Metallurgy क्या है। The process of obtaining metals from ore is called extraction of metals और Metallurgy, यानी कि ओर्स में से मिनरल्स को निकालना का जो प्रोसेस है उसी को ही extraction of metals बोलते हैं, उसी को ही Metallurgy बोलते हैं। ये जो Metallurgy है उसके थ्री मेन स्टेप्स होते हैं। एक होता है कंसंट्रेशन ऑफ ओर, दूसरा होता है एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल और तीसरा होता है purification of मेटल। तो कंसंट्रेशन ऑफ ओर इसका फर्स्ट स्टेप है। यहाँ पे सिंपल में बता दूँ तो कंसंट्रेशन ऑफ ओर का मतलब ये होगा कि ओर जो है उसमें मिनरल्स तो प्रेजेंट है लेकिन इम्प्योरिटीज़ भी ज़्यादा हैं, तो इम्प्योरिटीज़ को कम करके metals का कंसंट्रेशन बढ़ा देना, इसको बोलते हैं उसको कंसंट्रेट करना। नेक्स्ट आता है एक्सट्रैक्शन, यानी कि ये जो कंसंट्रेटेड ओर है अब उसमें से metals को एक्सट्रैक्ट करके बाहर निकालेंगे। जब एक्सट्रैक्ट करके निकालते हैं तो वो उस तब भी उसमें कुछ कुछ इम्प्योरिटीज़ रहती हैं, प्योर स्टेट में नहीं रहता है, तब हम लोग करेंगे उसका प्योरीफिकेशन। तो ये तीन स्टेप्स हैं। अब कौन से टाइप का ओर है उस पर डिपेंड करेगा कि हम लोग कौन से टेक्निक से उस मेटल को एक्सट्रैक्ट करेंगे। जैसे ओर के फोर टाइप्स हम लोग ऊपर देखे थे, ऑक्साइड, सल्फाइड, कार्बोनेट और सल्फेट। तो जो ऑक्साइड है वो बहुत ईजिली निकल जाता है उसमें से कोई भी मेटल, लेकिन बाकी में थोड़ा दूसरा तरीका अपनाना पड़ता है। इसलिए कौन से टाइप का ओर है उस पर डिपेंड करेगा कि कौन सा टेक्निक यूज़ करना है। तो कंसंट्रेशन ऑफ ओर के लिए यहाँ पे कुछ टेक्निक्स दिए हुए हैं, ठीक है। कंसंट्रेशन ऑफ ओर मतलब जब ओर हम लोग माइंस में से निकाले तो क्या है उसमें large amount of impurities present है। एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं, सैंड, सॉइल, इनको ही हम लोग गैंग बोलते हैं, ठीक है। इस इम्प्योरिटीज़ को गैंग बोलते हैं। अब metals के एक्सट्रैक्शन से पहले इन इम्प्योरिटीज़ का रिमूवल जो है वो ज़रूरी होता है एंड इसी प्रोसेस को बोलते हैं कंसंट्रेशन ऑफ ओर। तो कंसंट्रेशन ऑफ ओर के जो जो टेक्निक्स यहाँ पे दिए हैं उसको वन बाय वन डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट दिया है gravity separation method. अब जैसे इसके नेम से ही पता चल रहा है ग्रेविटी के थ्रू सेपरेशन होना है, दैट मीन्स हम लोग जो भी कोई सा ओर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं उसमें जो ओर है और जो गैंग मटेरियल्स है, मतलब गैंग पार्टिकल्स जो उसमें प्रेजेंट है, उन दोनों के डेंसिटीज़ में लार्ज डिफरेंस होना चाहिए। कोई भी एक चीज़ जो है वो ज़्यादा डेंस होना चाहिए। तो ऐसे में जो डेंसर सब्सटेंस होगा वो सेटल हो जाएगा और जो रेयरर सब्सटेंस है जो उससे हल्का है वो फ्लोट होगा और वैसे करके दोनों सेपरेट हो सकते हैं। तो gravity separation method में आपको दिख रहा है इस टाइप का कुछ अरेंजमेंट है। ये ये जो यहाँ पे ऐसे ऐसे खांचे बने हुए हैं इसी में ही आ करके वो स्टोर हो जाएगा। क्या चीज़? तो ओर। क्या करते हैं हम लोग, ओर को एकदम फाइनली ग्राउंड कर लेते हैं, ग्राइंड कर लेते हैं, मतलब पाउडर बना लेते हैं एंड उसके बाद फिर उसको इसमें डाल करके मतलब water के साथ में मिक्स करके और यहाँ से ऐसे फ्लो करते हैं। जब फ्लो करेंगे तो जो हैवियर ओर पार्टिकल्स थे, ठीक है, हैवियर ओर पार्टिकल्स थे वो यहाँ सेटल हो जाएंगे, इसमें नीचे नीचे जो बना हुआ है वहाँ पे, और जो लाइटर गैंग पार्टिकल्स हैं वो फ्लोट होते हुए यहाँ आ जाएगा।
एंड ऐसे करके ये जो दोनों चीज़ें हैं वो सेपरेट हो जाती हैं। अब जनरली इस सेपरेशन टेक्निक का यूज़ करते हैं कार्बोनेट और ऑक्साइड ओर के सेपरेशन में, क्योंकि ओर जो है वो फोर टाइप्स के थे ना और सबका अलग अलग टाइप से सेपरेशन है, तो कार्बोनेट या ऑक्साइड ओर होगा तब हम लोग gravity separation method जो है वो यूज़ करते हैं। जैसे एग्जाम्पल में यहाँ पे हेमेटाइट ओर लिया है, ये ऑक्साइड वाला था ना, एफ ई टू ओ लिखा हुआ था, तो फेरस ऑक्साइड, हाँ फेरस ऑक्साइड है, तो हेमेटाइट मतलब ऑक्साइड है, तो यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे magnetic separation method. Magnetic separation अब यहाँ भी, भी नाम से पता चल रहा है, जो भी ओर हम लोग ले रहे हैं उसमें कोई भी एक सब्सटेंस मैग्नेटिक होना चाहिए, या तो ओर खुद या फिर उसका जो इम्प्योरिटी है वो। यहाँ मैं आपको फिगर से समझा देती हूँ, जो चीज़ें यहाँ पे थ्योरी में लिखी हुई हैं उन्हीं चीज़ को मैं आपको फिगर में बता दे रही हूँ। तो यहाँ पे देखो ये फिगर बना हुआ है मैग्नेटिक सेपरेशन का, magnetic separation method का। अब इसमें देखो, इसमें भी सेम वैसे ही ओर को एकदम फाइनली ग्राइंड कर लेते हैं एंड यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ से जब डालेंगे तो अब ये देखो दो व्हील्स लगे हुए हैं, इसके ऊपर एक ये कन्वेयर बेल्ट है, ये व्हील्स घूमते हैं तो ये बेल्ट इसमें ऐसे ऐसे घूम रहा होता है, ठीक। ये जो बेल्ट है वही मैग्नेटिक है नेचर में, मैग्नेटिक है तो क्या होगा कि जैसे ही ये फाइनली ग्राउंडेड जो भी ओर है वो इसके ऊपर आएगा तो इसमें से जो भी मैग्नेटिक पार्टिकल होगा वो इस बेल्ट पे चिपक जाएगा। अब ये बेल्ट जब घूम करके ऐसे आ रहा है तो जो चीज़ इसमें चिपक गया है वो तो इसके साथ थोड़ा आगे तक मूव हो जाएगा और इस वाले कंटेनर में गिरेगा, और जो इसमें नहीं चिपका था वो जैसे ही ये बेल्ट इधर फोल्ड हुआ है तो वो नीचे गिर जाएगा। ऐसे करके दो अलग-अलग यहाँ पे हम्प्स बन जाएंगे, अलग-अलग सब्सटेंसेस के, एक और का रहेगा और एक इम्प्योरिटीज़ का रहेगा। तो ऐसे ये जो दोनों चीज़ें हैं वो सेपरेट हो जाती हैं। अब ये वाले मेथड में ज़्यादातर की क्या बनेगा, तो आ, कौन सा टेक्निक, इस टेक्निक में ज़्यादातर की हम लोग टिन का जो ओर है उसको सेपरेट करते हैं, ठीक है, टिन ओर को, ये भी ऑक्साइड ओर है तो ये यूज़ हो रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट froth flotation method, उसका भी यहाँ पे फिगर दिया हुआ है। froth flotation method यहाँ नेक्स्ट टॉपिक है आपका, इसको भी मैं यही फिगर से ही एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको। इस मेथड में भी वैसे ही सबसे फर्स्ट स्टेप सब में सेम है कि ओर को हम लोग को फाइनली ग्राउंड करके यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। फाइनली ग्राउंड करके इसमें डालेंगे और क्या करते हैं, इसमें water और पाइन ऑयल ये दोनों ही चीज़ें उस ओर के साथ में मिक्स कर देते हैं। एंड ये दिख रहा है आपको एयर, तो एयर जो है कंप्रेस्ड एयर यहाँ से पास कराते हैं। जब एयर इसके अंदर डालेंगे तो ऑब्वियसली बबल्स प्रोड्यूस होंगे, तो ये जो बबल्स हैं वो क्या करेंगे, तो क्योंकि हम लोग ऑयल और water दोनों डाले हैं तो ऑयल तो लाइटर है नेचर में, तो ऑयल जो है वो ऊपर आ जाएगा एंड वही यहाँ से फ्लोट होने लगेगा और फ्लोट होके अलग कलेक्ट हो जाता है। अब ये जो ऑयल है ना वो ज़्यादातर की ओर के साथ में चिपक जाता है एंड यहाँ आ जाता है, और वहीं पे जो गैंग पार्टिकल्स हैं उनके साथ में water स्टिक हो जाता है एंड वो नीचे सेटल हो जाते हैं। तो ये सेटल्ड वाले को अलग कर लेंगे और ये जो फ्लोट होकर के यहाँ आया है वो अलग हो जाएगा, तो कंसनट्रेटेड ओर हम लोग को यहाँ पे मिल जाता है। अब इस वाले मेथड के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, तो सल्फाइड ओर्स जो होते हैं उनको ज़्यादातर की इसके थ्रू सेपरेट किया जाता है, ठीक है। तो froth flotation method में आप याद, याद रखना है कि सल्फाइड ओर का यहाँ पे सेपरेशन हो रहा है। सबसे फर्स्ट ग्रेविटी सेपरेशन में कार्बोनेट और ऑक्साइड था, उसके बाद मैग्नेटिक सेपरेशन में हम लोग देखिए ऑक्साइड वाला, और froth flotation में सल्फाइड ओर है। ये जो है इसमें इम्प्योरिटीज़ सॉइल्स, पेबल्स या स्टोन्स होते हैं, तो ये ईजिली नीचे सेटल हो जाते हैं। अब छत्तीसगढ़ में हाई क्वांटिटी में आयरन ओर्स जो है वो मिलते हैं, तो इनके सेपरेशन के लिए कौन सा मेथड है, तो आयरन ओर का हम लोग देखे थे ना ऑक्साइड के फॉर्म में, हेमेटाइट जो देखे वो आयरन का ही तो ओर था, तो वो वहाँ पे सेपरेट हो रहा है। नेक्स्ट है अब extraction of metals, यानी कि मेटल जो है उनको हम लोग कंसनट्रेट तो कर लिए, अब सेकेंड स्टेप आ जाता है एक्सट्रैक्शन का। एक्सट्रैक्शन के लिए जो है वो भी डिपेंड करेगा उनके रिएक्टिविटी के ऊपर, मतलब कि कौन सा जो मेटल है वो कितना रिएक्टिव है उसके बेसिस पे वो एक्सट्रैक्ट होगा। इसलिए यहाँ पे आपको दोबारा से ये रिएक्टिविटी सीरीज़ जो है यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, एक्टिविटी सीरीज़ जो कि Metallurgy में यूज़ होगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सारे हाईली रिएक्टिव हैं एंड ये लीस्ट रिएक्टिव हैं और ये मॉडरेटली रिएक्टिव metals यहाँ पे दिए हुए हैं। तो इसी रिएक्टिविटी के बेसिस पे एक्सट्रैक्शन का जो मेथड है वो डिपेंडेंट रहता है। अब देखो, we know that it is difficult to separate the more reactive metals, जो ज़्यादा रिएक्टिव है उनको सेपरेट करना डिफिकल्ट है। मोस्ट रिएक्टिव metals का एग्जाम्पल सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम दिया हुआ है, क्योंकि ये जो सारे हैं वो एलिमेंट्स के फॉर्म में तो दिखेंगे ही नहीं, हमेशा कंपाउंड बना के रहते हैं। अब जब हम लोग इलेक्ट्रिक करंट जो है वो पास कराते हैं इन कंपाउंड से, तो ये जो है वो कैटायंस और एनायंस के फॉर्म में डिसोसिएट हो जाते हैं एंड उसी बेसिस में वो कैथोड और एनोड पे अलग-अलग डिपॉजिट हो जाते हैं। इसी प्रोसेस को बोलते हैं इलेक्ट्रोलिसिस। तो एल्यूमिनियम जो है वो ज़्यादातर की इलेक्ट्रोलिसिस के थ्रू ही ऑब्टेन किया जाता है। नेक्स्ट है मीडियम या फिर लेस रिएक्टिव metals, ये दोनों जो है वो ऑक्साइड, सल्फाइड या कार्बोनेट ओर के फॉर्म में मिलते हैं। इनको जो है हम लोग केमिकल रिडक्शन मेथड के थ्रू सेपरेट कर सकते हैं, मतलब एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अब जो लेस या फिर लो रिएक्टिव हैं जैसे कि मर्क्यूरी, वो जो है वो सिंपली बस उसको हीट कर देंगे उसके ओर को तो भी वो मिल जाता है, क्योंकि मर्क्यूरी जो है वो ज़्यादातर कि ऑक्साइड के फॉर्म में रहता है या फिर सल्फाइड के फॉर्म में रहता है, तो बस उसको हीट कर देने से ही मर्क्यूरी जो है वो ऑब्टेन हो जाता है। For oxides, sulphides and carbonates of other metals two steps are followed to easily reduce the metals from its ore. ठीक है, ऑक्साइड, सल्फाइड या कार्बोनेट जो होंगे उसके लिए नीचे दिए हुए दो स्टेप्स हैं उनको फॉलो किया जाता है। तो देखते हैं क्या क्या स्टेप्स है। कन्वर्टिंग द मेटल सल्फाइड और कार्बोनेट टू करस्पॉन्डिंग ऑक्साइड्स। अब स्टेप्स में क्या दिया है, तो फर्स्ट स्टेप है कि सल्फाइड या कार्बोनेट जो है उसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, दो स्टेप था, तो फर्स्ट स्टेप में हम लोग को क्या चाहिए, सल्फाइड और कार्बोनेट को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर दें, और अगर ऑक्साइड ही फॉर्म में है तो फर्स्ट स्टेप वहाँ पे यूज़ होगा ही नहीं। अब इस कन्वर्जन के लिए क्या है, तो दो टाइप से कन्वर्ट हो सकता है।
एक होता है रोस्टिंग और एक होता है कैल्सिनेशन। अब ये क्या क्या है, तो जब हम लोग concentrated sulphuric, concentrated sulphide ores जो हैं, ठीक है, सल्फाइड ओर्स, उनको क्या करेंगे तो उनके मेल्टिंग पॉइंट से थोड़ा कम टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे एंड एयर वहाँ पे एयर के प्रेजेंस में उनको ऐसे टेम्परेचर जो है वो प्रोवाइड कराया जाता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं रोस्टिंग, ठीक है। Heating of concentrated ores below their melting point in the presence of air और ऑक्सीजन इज कॉल्ड रोस्टिंग। ये जो रोस्टिंग है इससे क्या होगा, तो जो भी सल्फाइड है वो क्या होगा, एक्चुअल में हीट कर रहे हैं एयर के प्रेजेंस, मतलब ऑक्सीजन के साथ उसका एक्शन रिएक्शन करा रहे हैं। इससे क्या होगा कि सल्फाइड जो है उसको ऑक्सीजन जो है रिप्लेस कर देगा और ऑक्साइड मिल जाएगा हम लोग को, और ऑक्साइड ही तो चाहिए था। नेक्स्ट दिया है, फिर हम लोग हीट करेंगे इसी कंसनट्रेटेड ओर को बिलो इट्स मेल्टिंग पॉइंट, लेकिन अब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। यहाँ पे जैसे ये कार्बोनेट के फॉर्म में था, ठीक है, जब सल्फाइड के फॉर्म में रहता है तो एयर यानी कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करते हैं एंड इसको रोस्टिंग बोलते हैं। जब वो कार्बोनेट के फॉर्म में रहता है तब एयर के एब्सेंस में हीट करते हैं और इसको कैल्सिनेशन बोलते हैं। अब यहाँ पे उसको हीट किए तो फिर वो ऑक्साइड बनाएगा और ऑब्वियसली यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड गैस के फॉर्म में रिलीज हो जाता है। तो इस तरीके से हम लोग ये जो फर्स्ट स्टेप है उससे metals को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर देते हैं। अब जब वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो चुका है तो अब बस रिडक्शन करना है। रिडक्शन मतलब रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पे once the ore are converted to their oxide then they are reduced to obtain respective metals, ठीक है। एक बार ऑक्साइड मिल गया तो अब उनको रिड्यूस करेंगे। तो metals के जो ऑक्साइड होते हैं उनको हीट करते हैं फ्लक्स के साथ में और रिड्यूसिंग एजेंट्स के साथ में, जिससे कि जो मेटल है वो लिक्विड के फॉर्म में हम लोग को मिल जाता है। इसलिए इस प्रोसेस को बोलते हैं स्मेल्टिंग, ठीक है, क्योंकि ये जो मेटल है वो एनी हाउ मेल्ट होकर के मिल रहा है ना, इसलिए स्मेल्टिंग बोल रहे हैं इस प्रोसेस को। जो फ्लक्स है उसका काम है यहाँ पे कि जो भी हार्ड है, हार्डनेस है उसका, उसको रिमूव करेगा ताकि वो जो है वो मेल्ट हो पाए अच्छे से। अब ये जो स्मेल्टिंग है वो भी दो तरीके से हो सकता है, एक होता है कार्बन रिडक्शन मेथड और एक होता है chemical reduction method. Carbon reduction method में हम लोग जो भी ऑक्साइड लिए हैं उसको कार्बन के प्रेजेंस में, जैसे यहाँ पे कोक लिया है तो कोक भी तो कार्बन होता है, तो कार्बन के प्रेजेंस में हीट करते हैं। तो ये जो कार्बन है वो इस ऑक्सीजन के साथ कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बना के इवॉल्व हो गया है और प्योर जिंक हम लोग को मिल गया है। और दूसरा केमिकल रिएक्शन मेथड है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ यूज़ होगा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वाला जो प्रिंसिपल है वो क्या होता है, जो लोअर रिएक्टिविटी वाले metals हैं, लो रिएक्टिव metals हैं, उनको मोर रिएक्टिव metals जो है वो रिप्लेस कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जैसे कॉपर और आयरन ले रहे हैं, कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव है इन कंपैरिजन टू आयरन, तो क्या होगा, आयरन इस कॉपर को रिप्लेस कर देगा तो आयरन का सल्फेट बन जाएगा और कॉपर सेपरेट हो जाएगा। वैसे ही जिंक भी जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो जिंक यूज़ करेंगे तो वो भी रिप्लेस कर देगा और जिंक सल्फेट मिलेगा और कॉपर अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे केमिकल्स, दूसरे केमिकल्स के थ्रू रिडक्शन हो रहा है और पहले वाले में कार्बन के थ्रू रिडक्शन हो रहा था। तो ये दो मेथड्स हैं।
अब कंसंट्रेशन भी हो गया और एक्सट्रैक्शन भी हो गया, तो नेक्स्ट मेथड आता है purification of metals. अब प्यूरीफाई कैसे करेंगे, तो जो भी metals हम लोग को रिड्यूस होकर के मिले हैं उनमें भी बहुत सारे इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट रहते हैं, तो इनको हम लोग इम्प्योर मेटल बोलते हैं। अब इस मेटल को, इस मेटल से प्योर metals हम लोग को ऑब्टेन करना है एंड इस प्रोसेस को बोलते हैं purification of metal. अब ये भी दो तरीके से हो सकता है, पहला physical method and then obviously दूसरा क्या होगा, केमिकल मेथड। ठीक है, तो फिजिकल मेथड में क्या दिया है कि दो मेन फिजिकल टेक्निक्स हैं purification of metals के, एक तो है लिक्विफैक्शन और दूसरा है जोन रिफाइनिंग, जिसको कि फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन भी बोलते हैं। लिक्विफैक्शन में क्या होगा, तो metals जैसे कि टिन या फिर लेड, इनको मेल्ट करते हैं। कैसे मेल्ट होगा, तो ईजिली हीट उसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है, फर्नेस एक होगा उसके अंदर उसको डालेंगे और हीट करेंगे तो ये जो है वो मेल्ट हो जाएगा। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो इससे क्या होगा कि जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो अलग हो जाएंगे और जो प्योर मेटल है वो अलग हो जाएगा। तो ये सिंपल टेक्निक है लिक्विफैक्शन का। दूसरा है जोन रिफाइनिंग या फिर फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन। अब ऑब्वियसली ये उससे थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है। इसमें क्या करते हैं कि जो भी मेटल है, ठीक है, जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, इनमें अगर इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट है तो क्या करेंगे हम लोग इनके मेल्टिंग पॉइंट तक, ठीक है, देखो इम्प्योरिटीज़ का मेल्टिंग पॉइंट जो है वो इन metals के कंपैरिजन में डिफरेंट होगा ही, ठीक, दोनों का मेल्टिंग पॉइंट में डिफरेंस होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसको हीट देंगे। कितना हीट करेंगे, तो इन metals के मेल्टिंग पॉइंट जितना हीट करेंगे, इम्प्योरिटीज़ जितना नहीं पहुंचेंगे, ठीक है। Presence of impurities lowers the melting point of the metal, ठीक है, जहाँ भी इम्प्योरिटी प्रेजेंट है वो क्या करता है, metals के मेल्टिंग पॉइंट को कम कर देता है। यानी कि अगर प्योर गोल्ड होगा, मान लो प्योर गोल्ड एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में अगर मेल्ट हो रहा है तो जो इम्प्योरिटीज़ अगर मिक्सड है उस गोल्ड में तब वो थोड़े कम टेम्परेचर में ही मेल्ट हो जाएगा। तो क्या करते हैं, देखो यहाँ फिगर से समझा देती हूँ। ये एक रॉड लिए हैं इम्प्योर मेटल का और इसके बाद एक ये क्या है, तो ये एक सर्कुलर हीटर है, ठीक है, सर्कुलर हीटर है। इस सर्कुलर हीटर को इस रॉड में एक एंड से दूसरे एंड तक घुमाते रहते हैं। जब घुमाते रहेंगे तो जो इम्प्योरिटीज़ है ना वो क्या होता है कि जहाँ पे metals जो है जैसे जैसे मेल्ट होगा तो वहाँ पे इम्प्योरिटीज़ डिज़ोल्व होते जाएंगी, ठीक है। जब मेल्टिंग मेल्टेड फॉर्म में है ना तब उसमें इम्प्योरिटीज़ डिज़ोल्व हो जाता है ईजिली। तो जैसे हम लोग इसको यहाँ यहाँ घुमा रहे हैं तो जो जो मेटल यहाँ से स्टार्टिंग में जैसे एक ही जगह पे रखेंगे तो वहीं का वो पिघलने लगेगा, लेकिन हम लोग पूरे में घुमा रहे हैं तो मान लो इसके ऊपर का थोड़ा सा लेयर जो है वो मेल्ट हुआ, जहाँ पे वो मेल्ट हुआ वहाँ इम्प्योरिटीज़ जो है वो जा कर के मिक्स होने लगेंगे। तो जोन रिफाइनिंग जो है वो इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है कि impurities are more soluble in liquid state of metal as compare to the solid state. Solid state से ज़्यादा लिक्विड स्टेट में इम्प्योरिटीज़ जो है वो डिज़ोल्व होते हैं। तो जैसे जैसे वो मेल्ट होगा वहाँ वहाँ इम्प्योरिटीज़ जो है वो डिज़ोल्व होती जाएंगी। ऐसा करते करते क्या होगा कि जैसे यहाँ से हम लोग स्टार्ट किए हैं तो यहाँ पे जब वो मेल्ट हुआ तो इम्प्योरिटीज़ इसमें डिज़ोल्व हो गया।
आगे बढ़ाइए तो ये जो मेल्टिंग वाला फॉर्म था वो अब जमा और यहाँ वाला मेल्ट हुआ तो इम्प्योरिटीज़ यहाँ से यहाँ आ गया एंड फिर नेक्स्ट यहाँ आ जाएगा। जैसे जैसे हम लोग रोटेट करते जाएंगे इसको हीटर को, वैसे वैसे इम्प्योरिटीज़ मूव होते जाएंगे, मूव होते होते किसी एक एंड पे आकर के वो जमा हो जाते हैं। अब ये जिस एंड पे जमा हो गया उस पोर्शन को कट करके निकाल दो, बाकी का पोर्शन जो है वो प्योर मेटल है। तो इस तरीके से जोन रिफाइनिंग या फिर फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन करके भी इम्प्योरिटीज़ को निकाला जाता है। अब नेक्स्ट प्रोसेस में आते हैं हम लोग, केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में क्या होगा, तो ऑब्वियसली केमिकल मेथड है, that means यहाँ पे कुछ केमिकल्स यूज़ करेंगे। तो यहाँ दिया है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग ऑफ metals. इसमें क्या कराना है हम लोग को, इलेक्ट्रोलिसिस कराना है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के प्रेजेंस में metals का क्लीनिंग कराना है। तो यहाँ क्या करेंगे हम लोग, एक थिक रॉड लेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रोलिसिस हम लोग पहले भी पढ़े हैं लेसन में, एक कैथोड होता है, एक एनोड होता है। एनोड जो है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, कैथोड जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है। तो हम लोग को क्या करना है कि एक आपको, अ, ये लेना है, इलेक्ट्रोलिटिक सेल लेना है, इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट फिल करना है। देखो जो भी मेटल का हम लोग रॉड बना के डाले हैं उसी मेटल का सॉल्यूशन यहाँ डालना है। जैसे अगर ये कॉपर के रॉड है तो कॉपर का सॉल्यूशन डालो, जैसे कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन डाल दिए, ठीक है। तो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन हम लोग डालेंगे। अब क्या करेंगे, कैथोड पे इम्प्योर कॉपर का एक मोटा सा रॉड डालेंगे और एनोड पे प्योर कॉपर का एक पतला सा रॉड डालेंगे। अब जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो इसमें से इम्प्योरिटीज़ यहीं रहेंगे, जो प्योर कॉपर है वो इस रॉड से निकल के सॉल्यूशन में जाने लगेगा एंड फिर सॉल्यूशन में से यहाँ डिपॉजिट होने लगेगा। तो धीरे धीरे ये कैथोड वाला रॉड पतला होता जाएगा और एनोड वाला रॉड जो है वो मोटा होते जाएगा, और एनोड वाला रॉड तो प्योर metals का था, तो ऐसे करके इम्प्योर मेटल में से प्योर मेटल जो है वो सेपरेट हो जाता है। तो इसको बोलते हैं हम लोग केमिकल मेथड। उसी चीज़ को यहाँ पे पूरा डिटेल में लिखा हुआ है। ये जो है ज़्यादातर की इस टेक्निक के थ्रू हम लोग क्रोमियम, निकल, कॉपर और जिंक ये सारे metals को प्यूरीफाई करते हैं। तो ओवरऑल हम लोग क्या देखें कि जो ओर्स हैं यहाँ पे फ्लो चार्ट में उसको आप सिंपल वे में दिया है, जब आप रिवाइज़ करने जाएंगे ना तो इस फ्लो चार्ट से रिवाइज़ कीजिएगा तो आपको तुरंत सारा कुछ रिकॉल हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग के पास ओर था, उसके बाद हम लोग क्या किए तो उसका कंसंट्रेशन किए। कंसंट्रेशन के बाद आता है कि अब हम लोग उसमें से एक्सट्रैक्शन करना है, metals जो है वो एक्सट्रैक्ट करके निकालने हैं। अब ये एक्सट्रैक्शन जो है वो तो बेस्ड था किन चीज़ों पे, उनके रिएक्टिविटी पे। तो रिएक्टिविटी के बेसिस पे metals थ्री टाइप्स के थे, most reactive metals, medium reactive metals और लेस रिएक्टिव metals. ये जो मोस्ट रिएक्टिव metals हैं उनका क्या कराते हैं हम लोग, तो इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन कराते हैं मोल्टन metals में। तो मोल्ट हो गया, रिडक्शन हुआ, तो अब जैस-, जैसे मोस्ट रिएक्टिव है तो वो आपको ऑक्साइड्स के फॉर्म में मिल रहे थे ना, तो इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन कराए, प्योर मेटल मिल गया। जो लेस रिएक्टिव metals हैं वो सल्फाइड ओर के फॉर्म में मिलते हैं, तो सल्फाइड ओर्स का तो रोस्टिंग कराया जाता है, तो सल्फाइड ओर का यहाँ पे कराएंगे रोस्टिंग, रोस्टिंग से मेटल मिलेगा, फिर मेटल का प्योरीफिकेशन करा लेंगे, तो वो हो गया सेपरेट। अब नेक्स्ट है जो मॉडरेटली रिएक्टिव थे, मीडियम रिएक्टिव metals थे, उसके दो टाइप के ओर बनते हैं, या तो कार्बोनेट ओर या फिर सल्फाइड ओर। तो सल्फाइड ओर का रोस्टिंग होता है ना, तो सल्फाइड ओर का रोस्टिंग कराएंगे और कार्बोनेट ओर्स का Calcination. इन दोनों ही मेथड से हम लोग को मेटल का ऑक्साइड मिल जाता है।
अब इस मेटालिक ऑक्साइड का रिडक्शन कराते हैं। रिडक्शन से प्योर मेटल ऑब्टेन, मतलब मेटल ऑब्टेन होता है, फिर उसका प्योरीफिकेशन करते हैं। तो ये हो गया ओवरऑल Metallurgy का प्रोसेस। आई होप आपको यहाँ तक ये लेसन पूरा समझ में आ गया है। अब नेक्स्ट वाले वीडियो में हम लोग इसके आगे का पोर्शन पढ़ेंगे, यानी कि आयरन के बारे में पढ़ेंगे, कोरोजन के बारे में पढ़ेंगे एंड एलॉयज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो यहाँ तक समझ में आया। Thanks for watching and please do subscribe to our channel if you are new and if you want to stay connected with us you may click the Telegram link given in description. Thank you.